तो आज हम पहले तो आपका स्वागत इस नए एपिसोड में, मैं आपको वेलकम करना भूल गया। <laughs> तो फ्रेंड्स, हम लोग आज नए टॉपिक पर बात करेंगे। इस एपिसोड में टॉपिक का नाम है CARBON DATING। ये आप लोगों ने खूब नाम सुना होगा और इसको शॉर्ट में सी फोर्टीन डेटिंग बोलते हैं। ये आप लोगों ने काफ़ी नाम सुना होगा, अपनी लाइफ में कभी न कभी तो इस टर्म से आप रूबरू हुए होंगे। अगर नहीं हुए हैं तो बता दे रहे हैं कि ये जो डेड ऑर्गेनिज्म होते हैं ना, डेड ऑर्गेनिज्म या डेड ऑर्गेनिक मैटर, जैसे डेड बॉडी, कंकाल तंत्र, कोई फटा पुराना कपड़ा, कोई मरा हुआ प्लांट, सड़ा हुआ प्लांट, ये सब डेड ऑर्गेनिक बॉडीज़ की ये एज निकालने में काम आता है। इसकी क्या करता है वो, एज निकालता है। ये जो कार्बन 14 डेटिंग टेक्निक है, इससे हम डेड ऑर्गेनिक बॉडीज की हम एज निकालते हैं। जैसे कोई कंकाल तंत्र है तो कितना पुराना है, ऐसा करके। थोड़ी इसकी लिमिट है कि कार्बन 14 डेटिंग जो है वो लगभग 60-70 साल पुरानी ही आप निकाल सकते हो। 60,000 ईयर ओल्ड तक ही ये सही काम करता है। इससे अगर पुराना अगर मैटर है तो फिर बहुत मुश्किल हो जाता है। कार्बन 14 डेटिंग टेक्निक इतनी ओल्ड, इतने ईयर ओल्ड किसी डेड ऑर्गेनिक बॉडीज के लिए अच्छा काम करता है। ठीक है, ये टेक्निक, ये टेक्निक का बेस क्या है, इस टेक्निक का प्रिंसिपल या बेस क्या है वो हम आपको बताते हैं। देखो क्या है कि सी सिक्स ट्वेल्व ये कार्बन है जो स्टेबल है, जिसका न्यूक्लियस स्टेबल है और लगभग सारे आसपास के सभी जो भी ऑर्गेनिक मैटर है उसमें ये खूब पाया जाता है, खूब इन्हीं इसी से मिलके बना है। जैसे हमारी बॉडी में भी ये खूब है सी सिक्स ट्वेल्व, इसके करोड़ों अरबों इसमें होंगे एटम्स हमारी बॉडी में। ठीक है, ये तो हुआ नेचुरल जो कार्बन पाया जाता है। देखो ये कपड़े में, बॉडी में, हर डेड ऑर्गेनिक बॉडीज, मतलब हर लाइव और डेड ऑर्गेनिक बॉडीज में ये कार्बन सिक्स सिक्स ट्वेल्व होता है ऑर्गेनिक बॉडीज में, ठीक है। देखो एटमॉस्फेयर का जो अपर हिस्सा है ना, अपने वायुमंडल का अपर हिस्सा, वहाँ पर कॉस्मिक रेज आती हैं जो गामा में आती हैं या कॉस्मिक रेज या न्यूट्रिनोज जो भी सन से जो भी आती हैं रेज, उसमें वो क्या करते हैं कि ऊपर जो सोड नाइट्रोजन होती है उसको वो रेडियो एक्टिव कार्बन में बदल देती है। ऊपर डीके प्रोसेस होता है, रेडियो एक्टिव डीके प्रोसेस होता है, एक स्टेबल नेचुरल नाइट्रोजन न्यूक्लियस या न्यूक्लाइड बदल जाता है कार्बन 14 रेडियो एक्टिव न्यूक्लाइड में। ये कार्बन 14 है, एटॉमिक नंबर 6 है, बिल्कुल इसी की तरह नेचुरल कार्बन की तरह, लेकिन यहाँ पर मास नंबर 14 है और ये रेडियो एक्टिव होता है, करेक्ट। ये रेडियो एक्टिव होता है। इसकी हाफ लाइफ 5730 ईयर्स होती है। और तो आप समझ सकते हैं कि इसका डीके कांस्टेंट भी आप निकाल सकते हो ऐसे, ठीक है। ये तो इसका प्रॉपर्टी हुआ कार्बन 14 का। होता क्या बताते हैं, ये जो कार्बन है रेडियो एक्टिव कार्बन, ये भी जितने भी संसार में ऑर्गेनिक मैटर है ना, जहाँ पर ये कार्बन है उसमें ये भी इंटर कर जाता है, उसमें, उसमें ये भी इंटर कर जाता है ये रेडियो एक्टिव कार्बन। और सबसे बड़ी बात ये है कि देखिए ये प्रोटॉन नंबर, ये प्रोटॉन नंबर 6 इसका भी है, 6 इसका भी है, यानी ये दोनों आइसोटोप्स हैं। एटम की बात करें तो इसमें भी उतने ही इलेक्ट्रॉन हैं, उसमें भी 6 इलेक्ट्रॉन हैं, तो इन दोनों का केमिकल बिहेवियर भी सेम होता है। ये रेडियो एक्टिव जो एटम बना और ये एटम है जो नेचुरल कार्बन सी सिक्स ट्वेल्व, जिससे कि हमारा बॉडी बना है लगभग पूरा, मतलब जो भी कार्बन है हमारी बॉडी में लगभग सारा यही है, ये भी पाया जाता है लेकिन बहुत कम।
लेकिन ब्यूटी यह है कि दोनों में same number of electron and protons हैं, तो दोनों, चाहे ये स्टेबल हो और चाहे ये रेडियो एक्टिव कार्बन यानी सी फोर्टीन, दोनों फिजिकल और केमिकल जो प्रॉपर्टीज होती हैं, इनकी मेनली जो केमिकल प्रॉपर्टीज होती हैं वो सेम होती हैं, यानी वो सेम तरीके से जैसे ये वाला कार्बन शरीर में फंक्शन करता है वैसे ये भी कार्बन शरीर में फंक्शन करता है। ये डीके होता है, ये डीके होता है, तो जो डीके होता है कार्बन सी फोर्टीन बॉडी में जो डीके हो जाता है वो, वो हमको एटमॉस्फेयर से मिलता रहता है, वो हमको एटमॉस्फेयर से मिल जाता है। तो हमारी बॉडी में कार्बन ट्वेल्व और कार्बन फोर्टीन जो भी है हमारी बॉडी में, इसका रेशियो लगभग लगभग सेम आता है, इसका रेशियो लगभग लगभग सेम आता है। एक्सपेरिमेंट से देखा गया कि कार्बन फोर्टीन बॉडी में जो मिला और जो कार्बन ट्वेल्व है, इन दोनों का रेशियो लगभग इतना होता है, ऐसा लगभग इतना, या आप चाहो तो इसको नियरली शायद इतना होता है, नियरली टेंस पावर थर्टीन कर लो। यानी अगर टेंस पावर थर्टीन कार्बन ट्वेल्व है तो उसमें एक आपको कार्बन फोर्टीन मिल जाएगा, ऐसा समझ लो। तो ये जब तक अपनी बॉडी लिविंग रहती है, जिंदा रहती है, तब तक ये रेशियो सेम रहता है, क्योंकि अगर कुछ कार्बन फोर्टीन डी के हो भी गया तो वो कार्बन फोर्टीन ये बॉडी एटमॉस्फेयर से ले लेती है, क्योंकि कार्बन फोर्टीन और कार्बन ट्वेल्व दोनों केमिकली रिएक्शन सेम ही करते हैं, क्योंकि दोनों में प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन सेम होते हैं। अभी ये एटम है तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन हम फंक्शन में ले रहे हैं क्योंकि एटम है, वो सब एटम के फॉर्म में रहते हैं, न्यूक्लियस के फॉर्म में नहीं रहते बॉडी में। अब एक बार आदमी मर गया, डेड, नाउ समझो मैं मर गया, मेरी बॉडी डेड हो गई, तो अब हमारा एटमॉस्फेयर से कोई रेस्पिरेशन या कोई डाइजेशन, ये सब रिएक्शन सब बंद हो गई हैं, हम आइसोलेट हो गए हैं। तो हमारे अंदर कार्बन फोर्टीन जो है वो और जितना कार्बन ट्वेल्व है जो भी है वो ट्रैप हो जाता है, यानी हमारा इस प्रकृति से इंटरेक्शन बंद हमारे बॉडी का। तो उसमें क्या होता है कि, कि कार्बन ट्वेल्व तो रेडियो एक्टिव है नहीं, लेकिन कार्बन फोर्टीन रेडियो एक्टिव है, ये धीरे धीरे डीके हो जाता है, यानी इसकी अमाउंट कार्बन फोर्टीन की अमाउंट बॉडी में घटती रहती है, घटने लगती है, घटने लगती है। तो ये जो कार्बन ट्वेल्व और कार्बन ये रेशियो है, कार्बन फोर्टीन और कार्बन ट्वेल्व का जो रेशियो है ये चेंज होने लगता है, क्योंकि कार्बन ट्वेल्व पहले जो रेशियो था वो इतना था, लेकिन अब कार्बन फोर्टीन मरने के बाद डीके हो रहा है, लेकिन कार्बन ट्वेल्व तो ट्रैप है, वो तो डीके होता नहीं। तो गिवन सैंपल में अगर आप कोई सैंपल लो डेड बॉडी का, तो उसमें कार्बन फोर्टीन और कार्बन ट्वेल्व का जो रेशियो जो जिंदा में था अब वो मरने पर नहीं रह जाएगा, क्योंकि लगातार ये कार्बन फोर्टीन डीके हो रहा है, तो ये रेशियो चेंज होने लगता है। कार्बन ट्वेल्व और कार्बन फोर्टीन का रेशियो चेंज होने लगता है, और जब रेशियो जब चेंज हो जाता है तो उसी रेशियो से हम पता लगाते हैं कि भाई कितने साल पुरानी बॉडी है ये मरी हुई, ये जो ऑर्गेनिक मैटर हम जो चेक कर रहे हैं वो कितने साल पुराना है, ठीक है, वो, वो उससे चेक होता है। तो चेक करने का तरीका क्या है, कैसे चेक करते हैं बता रहा हूँ, शुरू करें। देखो, हम कोई सैंपल उठाते हैं उस डेड बॉडी का, डेड बॉडी का सैंपल उठाते हैं और उस सैंपल में देखते हैं कि कार्बन ट्वेल्व, कार्बन ट्वेल्व कितना है। उस सैंपल में उठा के देखते हैं पहले कार्बन ट्वेल्व कितने हैं, यानी इसके एटम कितने हैं। अब हमको तो ये हम लोग निकाल सकते हैं, कोई छोटा सैंपल ले लो, उसमें कार्बन ट्वेल्व एटम मान लो मिल गए हमको, और ये मान लो शुरुआत, ये मान लो है एन, कितने मिले ये मान लो, ये मान लो एन मिले। तो शुरुआत में कार्बन जो फोर्टीन होगा वो कितना होगा, एन इंटू, क्योंकि जब वो आदमी जिंदा था, जब वो बॉडी लिविंग थी, तो, तो उसका रेशियो लगभग फिक्स होता था इतना, ठीक है। तो उसमें कार्ब-, कार्बन फोर्टीन होंगे करीब इतने। अगर उसमें कार्बन ट्वेल्व एटम इतने हैं तो यानी कार्बन फोर्टीन एटम इतने होंगे। और ये कब थे, ये, ये तो डीके हुआ नहीं, यानी जो जिंदा में थे उस समय इतने ही थे। अब देखते हैं कि प्रेजेंट में, प्रेजेंट में कार्बन फोर्टीन कितने हैं, ये प्रेजेंट है, तो ये मान लो है आपका एन डैश, प्रेजेंट में इतने मिले तो बाकी डी के हो गए और ये थे शुरुआत में। तो एन डैश इक्वल टू यानी कार्बन 14 पर हम डी के रूल लगाएंगे तो कार्बन 14 के प्रेजेंट नंबर जो हैं एटम्स के जो कि डी के नहीं हुए तो वो है एन डैश, और कार्बन 14 शुरुआत में कितने थे, इतने जो कार्बन 12 से निकले। कार्बन 12 के नॉलेज से हमने कार्बन 14 निकाले जब शुरुआत में, तो अभी जो है वो एन डैश हैं, शुरुआत में थे N into one point three into ten power minus thirteen, ये शुरुआत में कार्बन 14 है, ये अभी प्रेजेंट में जब वो बॉडी डेड हो गई और हमने उसको बहुत दिनों बाद देखा तो उसमें कार्बन 14 इतने मिले, तो कार्बन 14 पर हम रूल लगा रहे हैं कौन सा formula, N equal to N naught E की पावर माइनस लेमडा। कार्बन 14 के प्रेजेंट एटम्स या न्यूक्ली कह लो, क्योंकि वही एटम्स डिग मतलब न्यूक्ली ही डिग्रेड होता है, और ये शुरुआत में, और ई की power minus lambda T, where lambda is the this, where lambda is this, lambda कितना है, लेमडा है हमारा 0.693 बाई टी हाफ, यानी 0.693 बाई 5730 और ईयर इनवर्स, हमारा टाइम ईयर में आएगा, ठीक है। तो लॉग ले लो, तो log E N dash by N into one point three into ten power minus thirteen और equal to minus lambda T, यानी minus zero point six nine three divided by five seven three zero into time. Time आएगा आपका ईयर में। अब ये आप एन और एन डैश जो प्रेजेंट में है उनकी वैल्यू रखेंगे, इसको सॉल्व करेंगे और यहाँ से आपकी टी निकल आएगी, यानी ये सैंपल जो हमने लिया या कोई डेड बॉडी या कोई डेड ऑर्गेनिक मैटर वो कितने साल पुराना है। ये मेथड है कार्बन 14 रेडियो डेटिंग का।
समझ में आया? बहुत सिंपल है। पहले कार्बन 12 की मदद लेते हैं और कार्बन 12 और कार्बन 14 का लिविंग बॉडी में रेशियो कुछ फिक्स होता है, तो उससे हम शुरुआत में कितने कार्बन 14 है उसके, उसको नॉलेज में ले लेते हैं। प्रेजेंट में कितने कार्बन 14 है ये एक्सपेरिमेंट से गेन करते हैं, उसको चेक करते हैं वो सैंपल को, और प्रेजेंट में देखते हैं कि अब कितने हैं, फिर अब इतने हैं और शुरुआत में कार्बन 14 इतने इतने थे, तो ये कार्बन 14 जो शुरुआत में थे वो डिग्रेड होकर रेडियो एक्टिवली डीके होकर इतने बने। तो यहाँ पर फार्मूला लगा देते हैं रेडियो एक्टिव डीके फार्मूला, और निकाल लेते हैं कि वो कितने टाइम पुराना सैंपल है, यानी वो जो BIOLOGICAL जो मैटर है या ऑर्गेनिक मैटर है वो कितना पुराना है। लेमडा और हाफ लाइफ कार्बन 14 की हमको पता है, तो डी के कांस्टेंट कार्बन 14 का यहाँ से निकाल लेते हैं। तो समझ में आया? ये कोई नई चीज़ नहीं है, ये बस इसका, इसका यूज है, इसी रेडियो एक्टिव डी के फार्मूले का यूज है। ठीक है, अब नेक्स्ट एपिसोड में हम लोग रॉक्स की डेटिंग करेंगे। अभी तो ये ऑर्गेनिक मैटर का डेटिंग हुआ, डेड ऑर्गेनिक या BIOLOGICAL मैटर का। अब नेक्स्ट एपिसोड में हम रॉक्स, जो अर्थ में जो रॉक्स हैं, जैसे पता लगाते हैं ना कि धरती कितने साल पुरानी है, ये चट्टानें कितने साल पुरानी हैं, हिमालय कितने साल पुराना है, तो रॉक्स की डेटिंग कैसे करते हैं वो हम नेक्स्ट एपिसोड में आपको बताते हैं। ये कोई नया कोई सिलेबस नहीं है, ये बस यूज करना है उस डी के फार्मूले का। समझ में आया? जो हम लोगों ने जो पढ़ा हुआ है N equal to N naught E की पावर माइनस लेमडा टी, जो फार्मूला है ये उसका यूज है। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, आपको रॉक डेटिंग बताते हैं।